So hey guys and welcome back to your channel Exam Republic. आपका अपने चैनल Exam Republic में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ part two of the rapid fire question series, जिसमें कि हम देखने वाले हैं एमसीक्यूज। पांच दिन लगातार हम 50 एमसीक्यूज पर क्लास हम डिस्कस करने वाले हैं, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एसएससी, स्पेशली जो सीजीएल का एग्जाम आ रहा है टीयर वन का, उसके लिए ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से, जो मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है एसएससी के साथ, और मैंने I did quite well in that, तो उसके हिसाब से मैंने कुछ क्वेश्चंस चूज किए हैं, वो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। और दोस्तों जो ये मोस्ट रिपीटेड आप देख रहे हैं क्वेश्चंस और मोस्ट रिपीटेड करंट अफेयर्स में कैसे हो सकते हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये मोस्ट रिपीटेड टॉपिक्स हैं जिनके बेसिस पे करंट अफेयर्स हर बार ही पूछे जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल प्राइजेज इन कौन कौन से न्यूज में, प्राइजेज अवार्ड्स कौन से हैं, रैंकिंग्स इंडिया की कौन कौन सी रही हैं इस साल में, ठीक है, places in news, person in news. तो ऐसे ही मैंने अपने इन रिपीटेड टॉपिक्स के ऊपर करंट अफेयर्स सिलेक्ट किए हैं, तो उसके बेसिस पे ये सीरीज बनाई है। और ये फिफ्टी एमसीक्यूज ही नहीं होंगे, जैसे कि पिछली क्लास में मैंने आपको बताया था वीडियो में कि फिफ्टी के साथ साथ हर क्वेश्चन मैंने इस तरह से फ्रेम किया है कि एटलीस्ट उसमें तीन से चार क्वेश्चन मैं आपको बता सकूं। तो एक वीडियो के अंदर हम अराउंड 150 टू 200 एमसीक्यूज आप कह सकते हो हम डिस्कस करने वाले हैं। तो पांच वीडियोस के अंदर अराउंड 750 टू 1000 हम एमसीक्यूज कवर कर लेंगे। तो ये सीरीज आप जरूर देखना, आपके एसएससी के लिए मैं डेफिनेटली कह सकता हूं अपने एक्सपीरियंस से ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी आपको, और बहुत से क्वेश्चन आपको मिल भी जाएंगे करंट अफेयर्स के आपके एग्जाम से। तो दोस्तों हमेशा की तरह मैं यही कहूंगा, अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे, अभी चैनल को सब्सक्राइब मत करना, वीडियो को अंत तक देखना। अगर आपको पसंद आए और आपको लगे यूजफुल तो चैनल को तब आप जाके सब्सक्राइब करना, क्योंकि वही एक एक्चुअल रिवॉर्ड भी होता है हमारा इतनी मेहनत करने का। अब दोस्तों वीडियो चाहे एक घंटे की बनती है, पर उसके पीछे कम से कम पाँच या छह घंटे की मेहनत होती है। तो इसीलिए अगर आपको पसंद आए ना तो तब जाके वीडियो को आप लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं हम आज का ये वीडियो, जिसमें कि हम एमसीक्यूज देखेंगे फिफ्टी और। और अगर आप इसकी डिटेल्ड वीडियो देखना चाहते हैं, जो एक आ, मैंने कंपाइलेशन की है पूरे साल के जो करंट अफेयर्स हैं उनकी, तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसका पूरा से वो सात घंटे का वीडियो आप वहां से भी देख सकते हो। लेकिन अगर आप शॉर्ट में देखना चाहते हो तो ये वाली सीरीज देख लो। और इसके अंदर मैंने काफी जो रिसेंट हैं जून जुलाई के, वो भी इसमें नए ऐड किए हैं, इस सीरीज के अंदर कोशिश की है मैंने ऐड करने की, ठीक है, क्योंकि कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होता है तो बिल्कुल रिसेंट वाले भी वो डाल देते हैं, ठीक है ना। तो शुरू करते हैं हम, वन टू फिफ्टी ऑलरेडी कवर्ड है क्वेश्चंस एमसीक्यूज, आज हम देखेंगे फिफ्टी वन से, ठीक है। तो देख लेते हैं हम पहला एमसीक्यू क्या कह रहा है। तो ठीक है, तो पहला कह रहा है Georgi Gospodinov and Angela Rodel won the International Booker Prize for 2023 for which novel? Georgi Gospodinov और एंजेला रोडेल ने किस उपन्यास के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 जीता है? तो दोस्तों हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा, नहीं तो अगर मैं हिंदी में रीड नहीं करता हूँ तो मेरे को कई हिंदी वाले छात्र मैसेज करते हैं कि नहीं सर आप हिंदी में भी रीड करा करो, एटलीस्ट उनको टाइम मिल जाता है, ठीक है ना। तो दोनों में रीड करूंगा मैं। तो इसके ऑप्शंस क्या हैं? Time Shelter, Tomb of Sand, All Night All Blood is Black and the Discomfort of the Evening. ठीक है, तो इन चारों में से कौन से नॉवल के लिए इनको दिया गया है इंटरनेशनल बुकर प्राइज? तो इंटरनेशनल बुकर प्राइज होता है और एक बुकर प्राइज होता है। ठीक है, मैं आपको दोनों का डिफरेंस बहुत बारी समझा चुका हूँ, आज के वीडियो में नहीं समझाऊंगा, अगली वीडियो में मैंने बुकर प्राइज वाला भी इंक्लूड किया है, वहां पे मैं आपको बुकर प्राइज और इसमें डिफरेंस बता दूंगा। ठीक है, तो किसके लिए ये मिला था ये 2023 वाला जो है, तो इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर है टाइम शेल्टर। तो दो तरीके के क्वेश्चन बनेंगे कि किन लोगों को मिला है, कौन ऑथर थे उनके। ठीक है, तो ये जॉर्जी गोस्पोडिनोव जो थे ऑथर थे और एंगलर रोडल जो थे वो ट्रांसलेटर हैं, जो इंग्लिश में ट्रांसलेट कर कर जिन्होंने नॉवल। तो दोनों को ही ये ज्वाइंट ही माना जाता है कि दोनों को मिला है इंटरनेशनल बुकर प्राइज। ठीक है, और कौन सा नॉवल था वो, उसका नाम था टाइम शेल्टर। अब इससे रिलेटेड और क्या बता सकता हूँ मैं आपको, जो टूम्ब ऑफ सैंड है ये बहुत इंपॉर्टेंट नॉवल था। क्यों इंपॉर्टेंट है ये? क्योंकि 2022 में ये मिला था। इसके ऑथर हैं गीतांजलि श्री, ठीक है, जो कि बन गई थी पहली Indian writer, first Indian writer जिनको कि इंटरनेशनल बुकर प्राइज दिया गया था। तो ये टूम्ब ऑफ सैंड पूछा जा चुका है ऑलरेडी, तो ये भी आपसे दोबारा भी पूछ सकते हैं क्योंकि ठीक है ना। तो टाइम शेल्टर इस साल का है, ठीक है, इनके दो ऑथर ये हैं और टूम्ब ऑफ सैंड जो है वो गीतांजलि श्री का है। और ये जो बाकी दो देख रहे हैं ये 2021 के विनर की बुक का नाम है और ये 2020 की है, ठीक है ना। तो ये था पहला क्वेश्चन। अब देख लो इसमें हमने तीन चार क्वेश्चन एमसीक्यू डिस्कस कर लिए, तो इसी तरह से हम आने वाले क्वेश्चंस भी हम डिस्कस करेंगे, तो वो अराउंड 150 200 क्वेश्चन पर वीडियो हो जाएंगे। ठीक है, तो आइए चले अगले वीडियो, अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं फिफ्टी सेकेंड क्वेश्चन पे। ठीक है, तो फिफ्टी सेकेंड देख लेते हैं। In April 2023 Operation Kaveri was the rescue operation launched by government of India to evacuate citizens who were stranded in which country? अप्रैल 2023 में ऑपरेशन कावेरी किस देश में फंसे भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए भारत सरकार द्वारा शुरू किया गया एक बचाव अभियान था? तो ऑप्शन है A Sudan, B Yemen, C तुर्की या तुर्की, डी सीरिया। तो तुर्की का नाम आपको पता है, टर्की का नाम चेंज हो गया था, तुर्की हो गया, तो सी तुर्की है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है, आंसर देख लेते हैं इसका क्या है। तो इसका आंसर है ए सूडान। ठीक है, तो इसके ऑपरेशंस बहुत सारे पूछ लेते हैं, रिसेंटली भी बहुत सारे हुए हैं। तो ऑपरेशन कावेरी जो है ये आपको याद रखना है, सूडान से है रिलेटेड। ठीक है, सूडान में सिविल वॉर हो गई थी, तो वहां पे जो फंसे हुए थे नागरिक उनको निकालने के लिए ये कराया गया था अप्रैल 2023 में। जो और अभी ऑपरेशंस जो न्यूज में है वो है पहला ऑपरेशन दोस्त। ठीक है, तो ये आपको पता है ये टर्की से रिलेटेड है या तुर्की से, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो अर्थक्वेक आया था सीरिया और टर्की में, तो ऑपरेशन दोस्त जो हेल्पिंग एक हैंड था वो इंडियन इंडियंस ने दिया था, इंडियन गवर्नमेंट ने टर्की के लिए, वहां के लोगों को बचाने के लिए एक राहत कार्य के लिए, उसका नाम था ऑपरेशन दोस्त। फिर अभी रिसेंटली एक और ऑपरेशन है ऑपरेशन करुणा, ठीक है। इसका मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि ये ऑपरेशन करुणा है क्या और किससे रिलेटेड है। इसके लिए एक मैंने सेपरेट क्वेश्चन भी बनाया है, तो वहां देखेंगे हम ये ऑपरेशन करुणा क्या है। तो अभी दोस्त और ऑपरेशन कावेरी आप यहाँ से याद रखना है आपको, ठीक है। अगला देखते हैं fifty third, in 2023 which country became the newest member of BRICS bank, ठीक है। तो 2023 में कौन सा देश ब्रिक्स बैंक का सबसे नया सदस्य बन गया है, ठीक है। तो ब्रिक्स बैंक जिसको हम किससे नाम से भी जानते हैं, न्यू डेवलपमेंट बैंक, ठीक है ना। ये ब्रिक्स जो है उसका ये बैंक है, ठीक है ना। तो इसका हेडक्वार्टर आपको पता ही है कहाँ है, शंघाई में है, ठीक है ना। तो ये एक तरह से कहा गया था कि जो ब्रेटन वुड्स जो इंस्टीट्यूशन है, वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ, उनकी जो मोनोपोली है कह सकते हो वर्ल्ड में, उसको खत्म करने के लिए बनाया गया था, ठीक है ना। तो ये चाइना का कहा जाता था कि काउंटर है, तो ब्रिक्स बैंक है, ठीक है ना। तो ये इसका रिसेंटली कौन मेंबर बन गया, तो ये ब्रिक्स में अभी तो पांच ही थी, तो ये एक्सटेंड करने के लिए इन्होंने इजिप्ट को रिसेंटली मेंबर इसमें बना लिया। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, कौन बना है रिसेंटली, ठीक है। और इसके साथ साथ जो और दो देश बनेंगे, ठीक है ना, तो वो है बांग्लादेश, यूएई और उरुग्वे। ये साउथ अमेरिकन कंट्री है उरुग्वे। तो ये इनका भी प्रपोजल है कि इनको भी हम बनाएंगे इसके अंदर मेंबर। तो अभी रिसेंटली कौन सा बना है, Egypt. Fifty fourth, what was India's rank in international IP index 2023? अंतर्राष्ट्रीय आईपी सूचांक 2023 में भारत की रैंक क्या थी, ठीक है। तो रैंकिंग्स बहुत पूछते हैं, तो आईपी है ये intellectual property right, intellectual IPR होता है ना, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स जो होते हैं, तो वही ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स है इंटरनेशनल, ठीक है। इसके साथ साथ आपको इसमें क्या याद रखना है, ये इसको रिलीज कौन करता है, तो ये भी पूछ लेते हैं कि एक तो फर्स्ट कौन है, ठीक है ना, फर्स्ट कंट्री कौन है, और इसको पब्लिश कौन करता है। तो पब्लिश इसको करते हैं यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स, ठीक है। तो आपको ये एक चीज मिली इससे, ठीक है। और इस लिस्ट में फर्स्ट कौन था, इस लिस्ट में फर्स्ट था यूएस। तो ये याद करना बहुत आसान है, यूएस कॉम यही करते हैं, यूएस आप कह सकते हो अपने आप को मानता है कि हम बेस्ट हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज में, ठीक है ना, सबसे ज्यादा वहां पे भी बल्कि वो चुराने की कोशिश करते हैं, जबकि खैर वो अलग बात है। तो यूएस ही मानते हैं कि वो हम फर्स्ट हैं, और ये रैंक फर्स्ट थी यूएस की, और यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, ठीक है ना। और इंडिया की रैंक पूछी है तो इंडिया की रैंक थी इसमें फोर्टी सेकेंड, तो इंडिया वाज रैंक फोर्टी सेकेंड। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत रिसेंट है, ठीक है ना। तो इंडिया की रैंक थी फोर्टी सेकेंड, ठीक है। इसमें इंप्रूव ही करी थी इंडिया ने रैंक अपनी, I think.
अगला देखते हैं। 55th, which district was adjudged the best district in the fourth National Water Award? चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2023 में किस जिले को सर्वश्रेष्ठ जिला घोषित किया गया? तो ये वाटर अवार्ड्स होते हैं, ठीक है ना, वो थे ये। तो इसमें क्या है कि अलग अलग स्टेट्स में कौन बेस्ट रहा, डिस्ट्रिक्ट कौन सा बेस्ट रहा, तो ये सब के वाटर कंजर्वेशन में या वाटर के अंदर कितना काम किया है उस जगह को इम्प्रूव करने में, वहाँ पे स्कैरसिटी ऑफ वाटर को दूर करने के लिए कितना काम हुआ है, तो उसके लिए पूछा गया है कि नेशनल अवार्ड में बेस्ट डिस्ट्रिक्ट किसको मिला है। तो ये देख लेते हैं, इसका आंसर है गंजम डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा को दिया गया है सर्वश्रेष्ठ डिस्ट्रिक्ट का अवार्ड। और बेस्ट स्टेट, इससे रिलेटेड एक और जो है इसी अवार्ड्स में बेस्ट स्टेट जो है वो दिए गए हैं मध्य प्रदेश को, ठीक है। तो Madhya Pradesh was the first या best state in the national water award 2023 और डिस्ट्रिक्ट था गंजम डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा, ठीक। अगला देखते हैं, Which of the following tournaments Indian men's football team did not win in the 2023? भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम ने 2023 में निम्नलिखित में से कौन सा टूर्नामेंट नहीं जीता है? तो बहुत सारे टूर्नामेंट्स इंडिया ने इस बार जीते हैं, तो इनमें से मेंस फुटबॉल टीम ने कौन सा नहीं जीता है, ठीक है। तो पहले ऑप्शन है इंटरकॉन्टिनेंटल कप, ये एशिया वाला, यूरोप में भी होता है, अलग होता है वो, ये मैंने आपको मेन वीडियो में भी बताया था। SAFF championship, South Asian football federation की चैंपियनशिप होती है, संतोष ट्रॉफी या D none of the above. तो इसका आंसर है संतोष ट्रॉफी। तो इंटरकॉन्टिनेंटल कप हमने जीता था, ठीक है ना, तो इंटरकॉन्टिनेंटल कप में हमने हराया था फाइनल में लेबनान को, ठीक है ना, लेबनान को हराया था। और सैफ चैंपियनशिप में हमने हराया था कुवैत को, ठीक है। तो ये दोनों हमने जीते थे। और जो संतोष ट्रॉफी है ये डोमेस्टिक टूर्नामेंट है इंडिया का, ठीक है ना, तो डोमेस्टिक टूर्नामेंट में ये स्टेट कर्नाटका ने जीता था, ठीक है ना। और ये हुआ था मेघालय में, ओ सॉरी, इन्होंने मेघालय को हराया था। और ये इसका फाइनल इस बारी पहली बार ऐसा हुआ था कि इंडिया से बाहर कराया गया था इसका फाइनल, तो इसका फाइनल हुआ था रियाद में, ठीक है, सऊदी अरेबिया, ठीक है ना। तो ये संतोष ट्रॉफी नहीं जीती है इंडिया ने मेंस फुटबॉल में, ठीक। 57th, who was awarded the Pulitzer Prize 2023 in public service category? सार्वजनिक सेवा के क्षेत्र में पुलित्जर पुरस्कार 2023 के किसको सम्मानित किया गया है? तो ये पुलित्जर प्राइज आपको पहली चीज क्या पता चली कि ये दिया जाता है जर्नलिज्म की फील्ड में, ठीक है ना, और ड्रामा, ये सब चीज़ों में दिया जाता है, ठीक है ना। अलग अलग कौन सा बेस्ट ड्रामा रहा जर्नलिज्म में, कौन सा, और भी हैं दो तीन कैटेगरी। इसमें जो पब्लिक सर्विस कैटेगरी है उसके अंदर किसने जीता है प्राइज, क्योंकि सबसे कोविटेड जो कैटेगरी होती है यही होती है। तो इसमें जो आंसर है वो है एसोसिएटेड प्रेस या एपी को दिया है। ये यूएस की जो जर्नलिज्म फर्म्स हैं उनके वो इसके लिए क्वालिफाई करती हैं अवार्ड के लिए, तो इस बारी ये दिया गया है एपी को, एसोसिएटेड प्रेस। अगला देखते हैं 58, ठीक है, who was awarded the food world food prize 2023, विश्व खाद्य पुरस्कार 2023 किससे सम्मानित किया गया है? A Cynthia Rosenzweig, B Shakuntala H Thilsted, C Rattan Lal, D Heidi Kuhn. तो इसका आंसर है हाइडी कुन। तो दो साल पहले ये इनको दिया गया था प्रोफेसर रतनलाल, ये इंडो अमेरिकन है, इंडियन ओरिजिन के, तो उस समय भी हमने डिस्कस करा था। इस बार ही ये दिया गया हाइडी कुन। इनकी एक ऑर्गेनाइजेशन है एनजीओ जिसके लिए इनको मिला है, उसका नाम है रूट्स फॉर पीस। तो ये भी पूछ सकते हैं कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी वजह से इनको मिला है हाइडी कुन को, तो ये है रूट्स फॉर पीस, ठीक है। ये हमने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, वो जो वीडियो है जून वाली उसमें, ठीक है। अगला देखते हैं फिफ्टी नाइन्थ देख लेते हैं हम। फिफ्टी नाइन्थ है which port has been awarded the Sagar Shresth award 2023 by ministry of ports and shipping. बंदरगाह और जहाज रानी मंत्रालय द्वारा किस बंदरगाह को सागर सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? A Paradip port, B JNPT Navi Mumbai, C Cochin port, D Haldia port. तो कौन से पोर्ट को बेस्ट अवार्ड दिया, बेस्ट पोर्ट का अवार्ड दिया गया Sagar Shresth port by ministry of ports and shipping? तो इसका आंसर है सी कोचिन पोर्ट को दिया गया है, ठीक है। और इनको ये दिया गया है for handling of bulk dry and liquid cargo. तो कार्गो हैंडलिंग के लिए इनको दिया गया है बेस्ट, तो कोचिन पोर्ट को दिया गया। ये बहुत रिसेंट न्यूज है पीआईबी की, तो ये इंपॉर्टेंट है, देख लेना, ठीक है। Which football club won the UEFA Champions League title for the year 2022-23? तो किस फुटबॉल क्लब को वर्ष 2022-23 के लिए यूएफए चैंपियंस लीग के खिताब जीता? ठीक है, तो ऑप्शन है A Real Madrid, B Manchester United, C Manchester City या डी इंटर मिलान, ठीक है। तो मैंने आपको जब हम देख देख रहे थे वीडियो जो मेन वाला था, जुलाई वाला, जून वाला, उसके अंदर बताया था कि जो भी अगर कभी क्लब का विन का है इस साल, तो तीन जो ट्रॉफीज मैंने आपको बताई थी एक ही टीम ने जीती है उस, ठीक है। कौन कौन सी trophy? EPL, English Premier League, ठीक है, उसके बाद यूएफए चैंपियंस लीग जो इस क्वेश्चन में पूछा गया है, और एफए कप। ये तीनों एक ही कंट्री ने जीती है, एक ही क्लब ने जीती है रादर, वो है मैनचेस्टर सिटी। तो इसका आंसर है सी मैनचेस्टर सिटी। और जो स्पेन की बेस्ट लीग होती है वो क्या बोलते हैं उसे, ला लीगा, ठीक है, वो किसने जीता है? बार्सिलोना ने, ठीक है। और इसका फाइनल जो था ना, ये जो यूएफए चैंपियंस लीग का, ये पूछ सकता है कहाँ हुआ था, ये हुआ था आतातुर्क स्टेडियम टर्की में। ओलंपिक स्टेडियम है ये, अतातुर्क ओलंपिक स्टेडियम, ठीक है। तो यहाँ पे इसका फाइनल हुआ था, ठीक है। तो मैनचेस्टर सिटी याद रखना है आपने इसमें से, ठीक है। 61, Sourav Ganguly has been recently appointed the brand ambassador of tourism for which state, Indian state? Sourav Ganguly को हाल ही में किस भारतीय राज्य के पर्यटन का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? A Tripura, B West Bengal, C Gujarat या डी सिक्किम, ठीक है। तो टूरिज्म प्रमोशन के लिए सौरव गांगुली को किसी इंडियन स्टेट का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है, तो वो कौन है देख लेते हैं। त्रिपुरा इसका राइट आंसर है, ए त्रिपुरा। अगला 62, the theme of Indian Ocean Conference was held in Dhaka was, तो ढाका बांग्लादेश में आयोजित हिंद महासागर सम्मेलन का विषय क्या था? तो ये हमने देखा था इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस जो है ये अराउंड 40 टू 40 कंट्रीज की एक जियो स्ट्रैटेजिक जियो स्ट्रैटेजिक एक कॉन्फ्रेंस है, ठीक है ना, जिसमें कि आई पैसिफिक आइलैंड, इंडियन ओशन जो है उसके अंदर जो इंडियन ओशन के अंदर जो आइलैंड कंट्रीज हैं या जो भी बॉर्डरिंग कंट्रीज हैं इंडियन ओशन की, वो आपस में कि इंडियन ओशन में कैसे शांति बनाई जाए रखे, नेविगेशन की स्टेबिलिटी रहे, ठीक है ना, वो क्या कहते हैं ओपन फ्री नेविगेशन रहे, ठीक है ना, तो उसके लिए ऑर्गेनाइज की गई थी। तो ये हुई थी इस बारी कहाँ पे, तो क्वेश्चन बन सकता है कहाँ पे हुई थी पहला क्वेश्चन, तो वो हुई थी ढाका बांग्लादेश में। इसकी थीम पूछी है, थीम ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। इसके अंदर मैंने आपको क्लू आपको बताया था कि कीवर्ड्स ढूंढने आपको थीम में अंदर अपने आप आपको याद हो जाएंगी, ठीक है ना। तो इसका जो सही आंसर है वो है peace prosperity partnership for resilient future. तो मैंने आपको ये वीडियो में बताई थी थ्री पी से आपको याद रखनी है, Indian ocean with three P. तो इसका आंसर है ये, ठीक है ना, डी। और पीस बिगिंस विद मी जो है ये जो था ये थीम थी इंटरनेशनल, ठीक है ना, day for UN peace keepers, ठीक है ना। तो पीस कीपर वाली जो थी ये पीस कीपर डे वाली, UN, UN peace keepers day वाली थी, ठीक है ना। और लाइट हाउस वाली जो है वो थी ये लाइट हाउस, मैंने आपको कीवर्ड बताया था लाइट हाउस, ये थी रायसीना डायलॉग, जो इंडिया की फ्लैगशिप कॉन्फ्रेंस, ये पिछले वीडियो में हमने देखी थी रायसीना डायलॉग, ठीक है ना। तो ये वाली लाइट हाउस वाली थी उसकी। और जो ये है cooperation in the fragmented world, ये है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो हर साल होती है ना, डेवोस स्विट्जरलैंड में जनवरी में जो होती है कॉन्फ्रेंस, ठीक है ना। इकोनॉमिस्ट आते हैं, इनमें वर्ल्ड लीडर्स आते हैं, बिजनेसमैन आते हैं। तो ये हुई थी इसकी cooperation in the fragmented world थी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, ठीक है। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक उनकी लिख दिया मैंने, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की है, ठीक है। चार मैंने आपको इसमें अलग अलग थीम्स बता दी, वेरी इंपॉर्टेंट, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं थीम वाले, ठीक है ना। अगला देखते हैं, 42 inches tall bronze bust of Mahatma Gandhi recently unveiled by PM in Hiroshima, Japan has been sculpted by। तो पीएम मोदी अभी गए थे जापान, जहां पे क्या हुआ था, क्वाड समिट, ठीक है, क्वाड समिट तो वो बाय डिफॉल्ट हो गया था जो कि ऑस्ट्रेलिया में होना था, पर यहाँ पे होता मैंने पहले ही बताया आपको। और जी सेवन समिट था जो मेन था, हिरोशिमा जापान में होना था, ठीक है ना। तो इसको वहां पे एक जो पीस पार्क है ना, या पीस मेमोरियल बोलते हैं, पीस पार्क बोलते हैं उसे, तो वहां पे जो है एक महात्मा गांधी की बस को अनवील किया गया था, ठीक है। तो उनका पूछा स्कल्पचर कौन था, बनाया किसने है उसे, ठीक है। तो A Bimal Patel, B Ram Vanji Sutar, C Neeraj Gupta, D Subodh Gupta. तो इसका आंसर है B Ram Vanji Sutar. Very very important. तो क्या, तो ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इन्होंने ये भी स्टैचू और सबसे बड़ी जो वर्ल्ड की स्टैचू है, ठीक है ना, स्टैचू ऑफ यूनिटी, ये भी इन्होंने ही स्कल्प्ट की है। तो ये इंपॉर्टेंट नेम है, ठीक है। पद्म विभूषण आई थिंक ये पद्मश्री है शायद, आई मैं कंफर्म कर दूंगा मैं आपको अगली वीडियो में, ठीक है। और जो बिमल पटेल हैं ये सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के आर्किटेक्ट हैं, ठीक है। सेंट्रल विस्टा जो न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग भी बनी है ना, तो उसके मेन आर्किटेक्ट है बिमल पटेल। तो बाकी दोनों भी आर्किटेक्ट्स हैं, पर ये दो जो आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी भी इन्होंने बनाई थी, राम वांजी सुंदर, ये आपको नाम याद रखना। अगला देख लेते हैं, Sukh Ashray scheme to provide shelter, care, education and skills training to orphan and destitute children has been recently started by which state government? अनाथ और निराश्रित बच्चों के आश्रय, देखभाल, शिक्षा और कौशल परीक्षण प्रदान करने के लिए सुख श्रय योजना किस राज्य ने द्वारा शुरू की गई है? तो A Rajasthan, B Uttar Pradesh, C Himachal Pradesh, D Madhya Pradesh. तो इसका आंसर है हिमाचल प्रदेश। ये हमने डिस्कस करा था, ठीक है, करंट अफेयर्स वाली जून वाली वीडियो में। अगला देख लेते हैं, Salvex 23 salvage and explosive ordnance disposal exercise was held in month of June and July 2023 at Kochi Indian Navy, at Kochi, ये कहाँ पे कॉमा है, Indian Navy and with other country. तो इंडियन नेवी के साथ कौन सी अदर कंट्री की नेवी थी जिनके साथ ये सेल्वेक्स एक्सरसाइज की गई थी, कौन से दो? तो ये क्वेश्चन पूछते हैं वो, ठीक है ना। सेल्वेक्स बचाव और विस्फोटक युद्ध निपटान अभ्यास जून और जुलाई 2023 में कोची भारत नौसेना और किस अन्य देश की नौसेना के बीच आयोजित किया गया था? A USA, B UK, C France या डी जर्मनी। तो इसका आंसर है यूएसए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये जनरली हम ये डिस्कस नहीं करते हैं एक्सरसाइज ये वाली, पर इस बार ये बहुत रिसेंट है और ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है क्योंकि यूएसए के साथ जनरली जो हम कंसिडर करते हैं ना, कौन कौन सी करते हैं यूएसए के साथ, टाइगर ट्रायम्फ, ठीक है ना, वज्र प्रहार, मालाबार एक्सरसाइज जो जापान और यूएसए के साथ हम कर रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया को भी इनवाइट किया था, युद्ध अभ्यास।
ये सारी न्यूज में रहती हैं। और कोप इंडिया, ये हम यूएसए के साथ करते हैं, ठीक है ना, कोप इंडिया, तो ये हम यूएसए के साथ करते हैं जनरल एक्सरसाइज। तो ये वाली जो है मेरे नॉलेज में नहीं थी और ये इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है और ये रिसेंट भी है। तो सेल्वेक्स 23 भी आप इस टाइगर ट्रायम्फ, तो इस लिस्ट में आप जोड़ सकते हैं सेल्वेक्स 23 को। अगला 66 देख लेते हैं। Indian India first gold ATM has been started in which city? तो भारत का पहला गोल्ड एटीएम किस शहर में शुरू किया गया? इसमें क्या है कि आप पैसे डालो या कार्ड से पेमेंट करो, आपको वो सोना या सोने के बिस्किट दे देते हैं। अलग अलग ग्राम्स होते हैं उसमें, एक ग्राम से है, पांच ग्राम है, जितने भी ग्राम का आपको सिक्का चाहिए वो दे देता है। तो कौन सी सिटी में ऐसा फर्स्ट गोल्ड एटीएम शुरू किया गया? तो इसका आंसर है हैदराबाद, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट अगेन, ठीक है। 67 देखते हैं। द सेवनटीन प्रवासी भारतीय दिवस convention 2003 was organised in which city? सत्तरवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन 2023 किस शहर में आयोजित किया गया था? तो हिंदी के लिए मेरे को थोड़ी सी माफी अगेन। तो ऑप्शन है A Lucknow, B Bhopal, C Ahmedabad या डी इंदौर। तो देख लेते हैं, ये हुआ था इंदौर में, ठीक है। अब जो ये प्रवासी दिवस है आपको पता है 9 जनवरी को कराया जाता है, ठीक है, जनवरी में होता है फर्स्ट वीक में, I think 9 जनवरी को ही होता है ये, ठीक है, जनवरी में ही होता है। तो इसकी जो है इंडियन डायस्पोरा जो आते हैं फेमस, वो वर्ल्ड ओवर से इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, तो इंदौर में होता है। इसकी थीम क्या थी इस बार, ठीक है, तो थीम इसकी थी डायस्पोरा, ये reliable partners for India's progress in Amrit Kaal. तो ये इंपॉर्टेंट है। कीवर्ड क्या है? रिलायबल पार्टनर्स अमृत काल। दो आपको कीवर्ड इसमें से याद करने। और ये कहाँ हुई थी ऑर्गेनाइज? इंदौर में हुई थी इसे ऑर्गेनाइज। अगला देखते हैं। The foundation stone of India's first Buddhist university has been laid in which state? Bharat की पहली बौद्ध विश्वविद्यालय की आधारशिला किस राज्य में रखी गई है? A Tripura, B Sikkim, C Uttar Pradesh, D Bihar. तो ये बहुत ही आसान है, इसका आंसर है त्रिपुरा। ये हमने डिस्कस कर रखा है इसलिए जो है आसान है। तो ये क्या है? साबरूम डिस्ट्रिक्ट है। डिस्ट्रिक्ट अगर पूछ लें तो गलती से बहुत डिफिकल्ट बनाना चाहे त्रिपुरा में, तो वहां पे ये इसको फाउंडेशन स्टोन लेके आया। उसको यूनिवर्सिटी का नाम क्या है? धामा दीपा इंटरनेशनल बुद्धिस्ट University Tripura, ठीक है। तो ये इसका पूरा नाम है धामादीपा इंटरनेशनल बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी, ठीक। सिक्सटी नाइन्थ, सिक्सटी नाइन देख लेते हैं। एक one zero eight science congress 2022 was organised in which city. एक सौ आठवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस 2022 का आयोजन किस शहर में किया गया था? A Indore, B Nagpur, C Bhopal, D Bengaluru. तो इसका आंसर है नागपुर, ठीक है। तो इसका जो इसकी थीम थी वो इस बारी फोकल थीम, इस साल की थीम, तो वो देख लेते हैं इसकी थीम क्या थी, ठीक है। तो इसकी थीम थी science and technology for sustainable development with women empowerment. तो ऐसे आपको कीवर्ड क्या रखना है, sustainable development and women empowerment, ठीक है। तो ये इसकी थीम थी, ठीक है, नागपुर में हुई थी ये। अगला देखते हैं seventieth. Statue of Prosperity has been recently unveiled in airport premises of which city? Statue of Prosperity हाल ही में किस शहर के हवाई अड्डे के परिसर में अनावरण किया गया है? A Ahmedabad, B Bengaluru, C Bhopal या डी हैदराबाद। तो इसका आंसर है बी बेंगलुरु। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, ठीक है ना। तो ये एक ब्रॉन्ज स्टैचू है, 108 फीट की ब्रॉन्ज की है, ठीक है। उसको नाम दिया गया है स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी। और एक केम्पेगौड़ा जो है, केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है बेंगलोर में, वहां पे इसको लॉन्च किया गया है, ठीक है, इनॉग्रेट किया गया है। और ये क्या करता है, it commemorates the contribution of Bengal Bengaluru founder Nada Prabhu Kempegowda towards the development of city, ठीक है। तो उनको ऑनर में, उनको कमेमोरेट करने में ये इसको लॉन्च किया गया है, statue of prosperity. Seventy first, which state became the first Indian state with a divyang department? कौन सा राज्य दिव्यांग विभाग वाला पहला भारतीय राज्य बन गया है? A Maharashtra, B Rajasthan, C Uttar Pradesh या D Gujarat. Again very easy, ये महाराष्ट्र। इजी तब है अगर आपने पढ़ा हुआ है, नहीं तो ये बहुत मुश्किल है, ठीक है ना। तो फॉर डिफरेंटली एबल्ड पीपल है ये बनाया गया है, ठीक है, डिपार्टमेंट जो कि जो दिव्यांग लोग हैं और डिफरेंटली एबल्ड पीपल हैं उनके जो नीड्स हैं उनके बारे में ये स्कीम्स वगैरह बनाएगा, उनके बारे में देखभाल करेगा, ठीक है ना। तो ये है महाराष्ट्र फर्स्ट स्टेट बन गया है इसके अंदर। देखते हैं seventy second, which state became the first Indian state with its own climate change mission? अब जैसे दिव्यांग डिपार्टमेंट पहली स्टेट बनी थी महाराष्ट्र, तो, तो क्लाइमेट चेंज यानी कि जलवायु परिवर्तन मिशन वाला पहला राज्य कौन सा बन गया भारत में? तो ये भी आसान है अगर आपने पढ़ा हुआ है, तो ये तमिलनाडु इसका आंसर है। और ये क्या करेगा, undertake the activities to mitigate and manage climate change, ठीक है। तो क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड ये स्टेप्स लेगा।
सेवेंटी थर्ड, तो क्लाइमेट चेंज की ही बात हो रही है तो क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर स्टार मार्क कर लेना, ठीक है। The 2022 United Nations Climate Change Conference COP 27 कहाँ पे आयोजित की गई थी, ठीक है ना। 2022 संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन का या यूएनएफसीसी का सीओपी 27 दलों का सम्मेलन कहाँ आयोजित था? तो A Dubai UAE, B Abu Dhabi UAE, C Sharm el Sheikh Egypt या डी कायरो इजिप्ट। तो इसका आंसर देख लेते हैं हम। इसका आंसर है शर्म एल शेख इजिप्ट। ये एक रिजॉर्ट टाउन है, ठीक है, इजिप्ट के अंदर, यहाँ पे ऑर्गेनाइज की गई थी सीओपी 27, ठीक है। और सीओपी 26 इससे पिछले साल वाली कराई गई थी ग्लासगो स्कॉटलैंड में, ठीक है। और 2028 जो, सॉरी 2023 की जो सीओपी 28 है ये कहाँ होगी? दुबई यूएई में, ठीक है। तो इस साल ये दुबई में होगी, दिसंबर में होती है हर साल, तो दुबई में इस बारी कराई जाएगी। What is the motto of G twenty 2023 being organised in India? तो इंडिया में जी ट्वेंटी होने वाला समिट, ठीक है, अलग अलग मीटिंग्स भी हो रही है, उसके बारे में हम डिस्कस कर ही रहे हैं। तो उसके अंदर जो उसकी थीम क्या है या मोटो क्या है बेसिक, तो cooperation in the fragmented world, recover together recover stronger, progress towards an equitable world, Vasudhaiva Kutumbakam, one world one earth one family one future, ठीक है। तो हिंदी में इसलिए नहीं पढ़ रहा क्योंकि कभी कभार ये थीम को हिंदी में वो ठीक से कन्वर्ट नहीं होता है, ठीक है ना, तो इसलिए इंग्लिश में पढ़ दी मैंने। तो कौन सा इसका सही आंसर है? आसान सा क्वेश्चन है, ये पीएम मोदी जी की विजन भी है, जो योगा दिवस पे भी हमने जो थीम रखी थी वासुदेव कुटुंबकम, तो इसी पे बेस्ड है वो, one earth one family one future, ठीक है ना। तो ये है। और इसमें क्या है, आपको जो इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए, तो 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक हम दिल्ली जो है, इंडिया जो है वो इसके अंदर चेयर रहेगा जी ट्वेंटी की, ठीक है ना। और जो इसमें लोटस है ना, इसका लोगो है कुछ ऐसा लोटस का, ठीक है ना, इसमें इतना अच्छा बनेगा नहीं। उसमें सेवन लीव्स हैं, तो उसमें क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है कि ये सेवन लीव्स रिप्रेजेंट क्या करती हैं, तो it represent continents, seven continents of the world, तो ये रिप्रेजेंट करती हैं जी ट्वेंटी का जो लोगो है उसके अंदर, ठीक है। और इसमें कंट्रीज कौन कौन सी हैं, 19 कंट्रीज हैं इसमें, प्लस यूरोपियन यूनियन की जो है कंट्रीज, प्लस यूरोपियन यूनियन मान सकते हो आप इसमें, ठीक है। और क्या बताना चाहिए, 85% ऑफ वर्ल्ड जीडीपी, ये सारी कंट्रीज जो है 19 प्लस यू अकाउंट करती हैं 85% ऑफ द वर्ल्ड जीडीपी, ठीक है। ये फिगर पूछी गई है इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको। 75% ऑफ द ग्लोबल ट्रेड, दुनिया में जितना भी ट्रेड होता है उसका पचहत्तर percent, eighty five percent of the GDP, और lastly two third of the world population. तो ये सब चीजें पूछी जा चुकी हैं, इसलिए मैंने आपको ये तीन पॉइंट दिए हैं। 85% ऑफ द जीडीपी, 75% ऑफ द ग्लोबल ट्रेड और 66 पॉइंट या 62 थर्ड ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन। ठीक, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। अगला देखते हैं 75, the search and rescue operation initiated by government of India to aid Syria and Turkey after the 2023 Syria and Turkey earthquake is known as. तो ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर दिया, मैंने आपको पहले बता दिया है, फिर भी देख लेते हैं। ऑपरेशन राहत, ऑपरेशन दोस्त, ऑपरेशन मैत्री, ऑपरेशन समुद्र सेतु। इसका आंसर है ऑपरेशन दोस्त, मैंने आपको पहले ही बता दिया था, ठीक है ना। तो उनके अंदर सर्च एंड रेस्क्यू और रिलीफ का ये ऑपरेशन था जो इंडिया ने वहां पे उनको हेल्प की थी, ठीक। और इसका रिलेटेड एक ये चीज भी थी कि जो दोस्त है ना वो वो जो टर्किश लैंग्वेज है और इंडियन लैंग्वेज है दोनों में दोनों में उसी का मतलब फ्रेंड होता है, तो इसलिए ये वर्ड चूज किया गया था ऑपरेशन दोस्त। As per Henley passport index 2023 India is ranked 85th। तो पहली चीज आपको क्या पता चली, इंडिया की जो रैंक है 2023 वाले इसमें 85th रैंक है पासपोर्ट की, ठीक है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स ये अलग अलग कंट्रीज के पासपोर्ट को रैंक करता है, वो कितना स्ट्रांग है, कितने कंट्रीज में वो फ्री जा सकते हैं वहाँ के नागरिक, या फिर बिना वीजा के जा सकते हैं, वीजा फ्री, ठीक है। Which countries top the ranking, ठीक है, तो कौन सी कंट्री ने टॉप किया है इस रैंकिंग में, ये पूछ रहा है। यह हेनली पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार भारत 85वें स्थान पर है। किस देश या देशों ने रैंकिंग को शीर्ष स्थान प्राप्त किया? तो जापान है, सिंगापुर, जर्मनी या फिर बोथ जापान एंड सिंगापुर। तो पिछली बारी जो था 2022 में वो जापान ने इसको टॉप किया था, ठीक है, और इस बारी लेकिन वो है बोथ, जापान और सिंगापुर दोनों ने ही इकट्ठे मिलकर इसको टॉप किया है, ठीक है ना। और इस पोजीशन में जो इंडिया था पिछली बारी वो 87 में था, तो दो स्टेप अप हमने मूव किया है, ठीक है ना, 85th पे आ गए हम। और जो इससे एक जो लास्ट कंट्री थी इस रैंकिंग में वो थी अफगानिस्तान, ठीक है, तो लास्ट कंट्री पूछेंगे तो Afghanistan. INS Vagir has recently been commissioned in Indian Armed Forces. What is it? INS Vagir हाल ही में भारतीय शस्त्र बलों में शामिल किया गया है, ये क्या है? तो क्या है ये, आपको पता, वो ऑप्शन दे देंगे और आपसे पूछेंगे ये किस चीज का टाइप है, कौन सा वेपन है या किस चीज क्या शिप का नाम, किस चीज तरीके की शिप है ये। तो आईएनएस वगीर क्या है, तो ये पूछ रहे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगेन ये ऑलरेडी पूछा जा चुका है UPPCS में, जो जिसमें कि 25 में से 16 क्वेश्चन डायरेक्टली 2 घंटे की वीडियो से आए थे, ठीक है ना। तो उसमें ये क्वेश्चन भी था आईएनएस वगीर। तो एयरक्राफ्ट कैरियर है, ये विमान वाहक है, टॉर्पीडो है, टॉर्पीडो मिसाइल है, सबमरीन है, पनडुब्बी है, या सर्च एंड रेस्क्यू वेसल है। तो इसका आंसर है सबमरीन है, ये एक पनडुब्बी है, ठीक है। तो ये फिफ्थ छह बननी है इंडिया में, ठीक है ना। स्कॉर्पियन क्लास बोलते हैं जिसको हम, स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन्स बननी है इंडिया में, ठीक है ना। तो वगीर जो है वो स्कॉर्पियन क्लास की है ये, और ये इसको बोला जाता है कलावरी, कलावरी क्लास सबमरीन है ये, ठीक है। और इसमें से बाकी कौन कौन सी ऑलरेडी आ चुकी हैं, तो पहली कलावरी क्लास के बोलते हैं क्योंकि पहली जो शिप होती है ना, या जो पहली भी सबमरीन आती है उस उस क्लास ऑफ सबमरीन जो सिमिलर सबमरीन है उसमें, तो जो पहली आती है उसी के नाम पे उसको बोलते हैं ना कि बाकी जो आ रही है वो उसी क्लास की है। तो पहली कलावरी थी आईएनएस कलावरी, दूसरी आईएनएस खंदेरी, थर्ड आईएनएस कारंज और फोर्थ थी आईएनएस वेला। तो ये चार थी, ठीक है। और जो पांचवी है वो वगीर है, और जो छठी है जो अब टेस्टिंग चल रही है जिसकी, वो है आईएनएस वागशीर। तो ये अभी जुलाई की न्यूज़ बता रहा हूँ मैं, इस पर अभी टेस्टिंग चल रही है, रिसेंटली न्यूज़ आई थी इसकी, ठीक है। तो ये भी रेडी है लगभग डिप्लॉयमेंट के लिए। अगला देखते हैं। So first edition of joint training exercise Cyclone was held between special forces of India and which other country? संयुक्त परीक्षण अभ्यास चक्रवात, मतलब साइक्लोन जिसका नाम क्या है, का पहला संस्करण भारत और किस अन्य देश के, तो ये फर्स्ट एडिशन है इसलिए इंपॉर्टेंट है कि पहली बार हम कर रहे हैं। तो साइक्लोन जो है एक्सरसाइज वो भारत और किस अन्य देश के बीच में हुई है, यूएई, यूनाइटेड किंगडम, इजिप्ट या यूएसए। तो इसका आंसर है मिस्र, इजिप्ट के साथ हमने की है और ये जैसलमेर राजस्थान में हुई थी, ठीक है। तो ये जगह अगर पूछ लें तो बहुत ही टफ बनाना चाहें तो जैसलमेर राजस्थान में इसको कराया गया था। अगला देखते हैं, Who won the United Nations Champions of Earth Award 2018? तो चैंपियंस ऑफ अर्थ बहुत इंपॉर्टेंट एक अवार्ड है, ठीक है ना। तो इस, ये किसको दिया गया है 2022 में, 18 में नहीं, 18 में शायद मोदी जी को दिया गया था शायद, ठीक है। तो आ, कौ, कौन से किस साल किसको दिया गया 2022 के लिए? A Shri Balkrishna Doshi, B Srinivas Vardhan, C Yung Ting Tang या पूर्णिमा देवी बर्मन। तो इसका आंसर है डी पूर्णिमा देवी बर्मन। और ये यूएन का हाईएस्ट एनवायरनमेंट अवार्ड है, ठीक है ना। और इनको दिया गया है एंटरप्रेन्योरियल विजन कैटेगरी के अंदर, ठीक है। तो कौन सी कैटेगरी है? एंटरप्रेन्योरियल कैटेगरी में दिया गया है, ठीक है। और इनको she is the founder of, इनकी जो किस लिए दिया गया है, हर गिला आर्मी, इन्होंने ये एनजीओ है इनका, इन्होंने इसको फाउंड किया है, ठीक है ना। एनवायरनमेंट के लिए काम करता है इसलिए इनको दिया गया। पूर्णिमा देवी बर्मन नाम याद करना इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। अगला देखते हैं एटीएथ, ठीक है। तो एटीएथ कह रहा है who was the chief guest of the Republic Day parade 2023। तो रिपब्लिक डे जो होता है हमारा 26 जनवरी, उसका जो चीफ गेस्ट होता है हर साल आता है, ठीक है, बाहर से कोई ना कोई इंपॉर्टेंट जो हेड ऑफ स्टेट आता है। तो इस बारी कौन थे चीफ गेस्ट, ठीक है।
इसका आंसर है बी अब्दुल फतेह एल सीसी। बहुत बारी बता चुका हूँ इजिप्ट के साथ बहुत सारे, ठीक है, तो एक्सरसाइज भी हो गई इनके साथ हमारी साइक्लोन वन पहली बारी, और इनके जो प्रेसिडेंट हैं, ठीक है ना, अब्दुल फतेह एल सीसी, वो इस बारी हमारे चीफ गेस्ट भी थे, ठीक है। और रिपब्लिक डे परेड पे इससे बताता हूँ, इजिप्ट का एक मिलिट्री कंटिंजेंट भी आया था जो कि पार्टिसिपेट कर रहा था परेड के अंदर, रिपब्लिक डे परेड में। तो पहला कौन था ये मैं आपको हजार बारी बता चुका हूँ, पहली बारी कौन थे, तो फ्रांस। पहली बारी जो थे, फर्स्ट जो थे वो फ्रांस के कंटिंजेंट ने पार्टिसिपेट किया था रिपब्लिक डे पे, और ये किया था उन्होंने 2016 में, ठीक है ना, तो फ्रांस ने फर्स्ट टाइम किया था। Which state was the host of 36 edition of the National Games 2022 which were held after gap of 7 years? कौन सा राज्य राष्ट्र खेलों 2022 में 36वें संस्करण की मेजबानी की जो कि 7 वर्षों के अंतराल के बाद हुआ था? तो लास्ट ये कब हुआ था? लास्ट ये हुआ था 2015 में, ठीक है, और तब ये कराया गया था केरला में। तो इस बार ही कहाँ पे हुआ ये पूछ रहा है, A Madhya Pradesh, B Gujarat, C Maharashtra या डी दिल्ली। तो इसका आंसर है गुजरात। गुजरात में ये नेशनल गेम्स हुए हैं 36वां संस्करण 2022 वाला, ठीक है। और इसके अंदर जो मेडल टैली थी वो टॉप किसने किया है? सर्विसेज ने, जो सर्विसेज स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड पूरा नाम है, सर्विसेज बोलते हैं, ठीक है ना। आर्मी वगैरह जो है हमारे उनके एथलीट्स वो सर्विसेज के अंडर आते हैं, तो सर्विसेज के अंडर वो उन्होंने मेडल टैली को टॉप किया था विद 61 गोल्ड्स, ठीक है। तो गुजरात में हुए थे नेशनल गेम्स, याद देखते हैं who won the golden boot award for maximum goals in the tournament at FIFA World Cup 2022। विश्व कप फीफा 2022 में अधिकतम गोल के लिए गोल्डन बूट किसने जीता है? तो सबसे पहली चीज क्या पता चली आपको कि गोल्डन बूट जो अवार्ड है, ठीक है, गोल्डन बूट जो अवार्ड है वो दिया जाता है जो बंदा सबसे ज्यादा गोल करता है टूर्नामेंट के अंदर, सबसे ज्यादा गोल करता है उसको दिया था गोल्डन बूट। तो ये दिया गया है काइलियन एम्बापे जो कि फ्रांस के हैं, ठीक है, इन्होंने सबसे ज्यादा गोल्ड की, गोल किए थे फीफा विश्व कप 2022 में दोहा कतर में, ठीक है, सबसे ज्यादा गोल किए थे। अब इससे रिलेटेड और क्या चीज आपको पता होनी चाहिए, तो जीता किसने था ये तो आप सबको ही पता होगा, अर्जेंटीना ने, ठीक है। और मेसी को दिया गया है इसमें एक अवार्ड, इसका नाम है गोल्डन बॉल अवार्ड। तो अब इंपॉर्टेंट क्या है कि ये गोल्डन बॉल है, ये गोल्डन बूट है। बूट से गोल हो गए, आप ऐसे याद रखो। सबसे ज्यादा गोल किसने किए हैं तो बूट से, तो वो काइलियन एम्बापे। मेसी जो गोल्डन बॉल के विजेता हैं, मतलब वो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट इसको कहा गया है, ठीक है ना। जो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट होता है ना, तो best player of the tournament Messi को दिया गया है, जिनको कि गोल्डन बॉल दी गई है, ठीक है। एमी मार्टिनेज ये दिया जाता है, इनको मिला है गोल्डन ग्लव। अब ग्लव है तो ग्लव किसको दिया जाएगा फुटबॉल में? गोलकीपर को। तो best goalkeeper of the tournament दिया गया है एमी मार्टिनेज को। और एक और ये भी अर्जेंटीना के हैं, ठीक है, अर्जेंटीना के हैं, ठीक है। और एक और अवार्ड है जो कि अर्जेंटीना के ही खिलाड़ी है, एंजो फर्नांडिस, ठीक है, इनको दिया गया है बेस्ट यंग प्लेयर। तो ये चार अवार्ड आपको पांच याद रखने हैं, ठीक है, golden ball, golden boot, golden glove और बेस्ट यंग प्लेयर। और जीता किसने था? अर्जेंटीना ने, ठीक है। तो ये था एटी सेकेंड, बहुत इंपॉर्टेंट था, इसमें से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। Eighty third, which of the following awards Naatu Naatu from RRR did not win? RRR film के नाटू नाटू सॉन्ग ने निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार नहीं जीता है? ठीक है, बहुत सारे अवार्ड जीते उन्होंने इंटरनेशनल, तो कौन सा नहीं जीता है? A Grammy award, B Oscar, C Golden Globe और D Hollywood Critics Association film award. तो ये सारे हमने देखे थे अपनी वीडियो में, तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका आंसर है ग्रैमी अवार्ड नहीं जीता, बाकी सारे के सारे जीते हैं। ऑस्कर भी जीता है, ठीक है ना, बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग कैटेगरी में, ये भी गोल्डन ग्लोब भी बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग और ये भी बेस्ट सॉन्ग में हॉलीवुड क्रिटिक्स एसोसिएशन अवार्ड में, ठीक। तो ये सारे अवार्ड जीते हैं नाटू नाटू ने ग्रैमी को छोड़ के, ठीक है। और जो ग्रैमी है उससे रिलेटेड मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, जो ग्रैमी अवार्ड है, ठीक है, ये भी एक इस, इंडियन सिंगर, इसमें इंडियन कंपोजर है, उनको मिला है, ठीक है। तो इसका नाम है रिकी, जो पीएम मोदी गए थे ना, तो ये भी मिलने आए थे उनसे यूएन में, यूएसए में, ठीक है। तो इनको थर्ड ग्रैमी अवार्ड मिला है फॉर एल्बम, इनके एल्बम का नाम है डिवाइन, ठीक है। तो इन ग्रैमी भी इंडियन ने ही जीता है, तो वो नाम अलग है रिकी कैश, और इनकी एल्बम है डिवाइन टाइड्स, इनके लिए इसको इनको दिया गया है। अगला eighty fourth, who has been named the ICC T twenty I cricketer of the year men 2022? किसे आईसीसी दो हज़ार, ICC T twenty international cricketer of the year men category में 2022 में नियमित किया, नामित किया गया, ठीक है। तो आईसीसी अवार्ड्स होते हैं, अलग अलग कैटेगरी में अवार्ड्स देते हैं। तो T twenty I, T twenty international में क्रिकेटर, बेस्ट क्रिकेटर मैन का अवार्ड किसे दिया है? तो बेन स्टोक्स, सूर्य कुमार यादव, शुभमन गिल या ग्लेन मैक्सवेल। तो ये आसान है, तो सूर्य कुमार यादव को दिया गया है best T twenty I player of two twenty twenty two. अब इससे रिलेटेड जो और है वो आपको बता देता हूँ। बेन स्टोक्स को दिया गया है best cricketer कौन सी फॉर्मेट में? अब ये टी ट्वेंटी फॉर्मेट है तो इनको दिया गया है टेस्ट फॉर्मेट में, टेस्ट क्रिकेट के अंदर बेस्ट खिलाड़ी बेन स्टोक्स। ठीक, अगला देखते हैं eighty fifth, who was appointed by the government as the new NITI Aayog CEO? सरकार ने किसे नीति आयोग का नया सीईओ नियुक्त किया है? A Praveen Sood, B Rajiv Dhar, C BVR Subrahmanyam या डी परमेश्वरन अय्यर। तो ये आंसर है बीवीआर सुब्रमण्यम। ठीक है, तो एक्स सीईओ कौन थे? परमेश्वरन अय्यर थे पहले इनसे, उनकी जगह अब ये आ गए बीवीआर सुब्रमण्यम। ठीक है, और ये जो है ज्वाइन करने वाले हैं वर्ल्ड बैंक को परमेश्वरन अय्यर। ठीक है, एज ईडी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ये करेंगे ज्वाइन। प्रवीण सूद जो है, ठीक है, ये मैंने आपको सीबीआई डायरेक्टर वीडियो में बताया था करंट अफेयर्स में, ये नए नियुक्त हुए हैं। और राजीव धर भी ये भी रिसेंट वाले वीडियो में बताया है, एनआईआईएफ जो हमारा सॉवरेन वेल्थ फंड है उसके एमडी एंड सीईओ है। ठीक, तो बीवीआर सुब्रमण्यम नीति आयोग के नए सीईओ। आगे, Recently who has been sworn in as the New Zealand PM? New Zealand के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली recently? A Eric Garcetti, B Giorgia Meloni, C Jacinda Ardern या डी क्रिस हिपकिंस। ठीक है, तो ये भी आसान ही है, क्रिस हिपकिंस नए बने हैं पीएम न्यूजीलैंड के और इनसे पहले हैं जसिंडा आर्डन। अब ये पीएम ना बहुत पूछते हैं, आपको लगेगा कि इन कंट्री से हमें क्या लेना देना है जो इनके पूछेंगे, पर पेपर में पूछते हैं कि ये कौन सी कंट्री के बने रिसेंटली। तो जेसिंडा आर्डन न्यूजीलैंड की पहले थी, ठीक है, और जिनको की बहुत प्रेस मिली थी कोविड टाइम्स में, जिन्होंने जिस तरह न्यूजीलैंड में मैनेज किया था कोविड को, तो अब बन गए हैं क्रिस हिपकिंस। ठीक है, और एरिक गर्सेटी जो है, ये नाम भी आपको बता देता हूँ क्यों है, क्योंकि ये पूछ सकते हैं यूएस एम्बेसडर टू इंडिया, ये रिसेंटली इनको नॉमिनेट किया गया है, तो इंडिया के अंदर ये यूएस के नॉमिनेट। और जॉर्जिया मेलोनी ये हम डिस्कस कर चुके हैं, PM of Italy, first women PM of Italy, ये नॉमिनेट अभी इलेक्ट हुई है। ठीक है, तो ये था 86। 87 देखते हैं, Who won the Ballon d'Or award for the year 2022? विश्व दो, वर्ष 2022 का बैलन डॉर पुरस्कार किसने जीता? A Lionel Messi, Karim Benzema, Cristiano Ronaldo, Luka Modric. तो आपको नामों से पता चल गया फुटबॉल के लिए दिया जाता है, ये फ्रांस देता है। ठीक है, कि जो बेस्ट फुटबॉलर है फ्रांस देता है इसको, फ्रेंच, ठीक है ना, तो ये बेस्ट फुटबॉलर को दिया जाता है यूरोप में जो बेस्ट फुटबॉलर रहा, वहाँ की क्लब क्लब को देख के, क्लब फुटबॉल को देख के हुए या कंट्री, सब कुछ मिला मिलू के जो बेस्ट फुटबॉलर है, तो कौन है वो? तो इसका आंसर है करीम बेंजेमा। तो ये बन गए हैं फर्स्ट फ्रेंच फुटबॉलर जिनको कि अवार्ड मिला आफ्टर 1998 जिनेदिन जिदान। तो जिनेदिन जिदान जो थे वो फ्रेंच फ्रांस के कैप्टन रह चुके हैं, तो उनके बाद 1998 के बाद ये पहले फ्रेंचमैन है जिनको ये दिया गया करीम बेंजेमा, ये फ्रांस के फॉरवर्ड है। Recently which city has been declared as the new executive capital of Andhra Pradesh? हाल ही में किस शहर को आंध्र प्रदेश की नए कार्यकारी राजनीति राजधानी घोषित किया गया है? ठीक है, तो अब राज आंध्र प्रदेश जो है, ठीक है, तो उसमें वो दो पार्ट होते, तेलंगाना पता है आपको बना था उसमें से, तो जो हैदराबाद है वो तेलंगाना को मतलब उनकी कैपिटल बना दी गई थी। इनिशियली वो टेम्परेरी कैपिटल थी दोनों की, फिर तेलंगाना की हो गई। तो अब आंध्र प्रदेश ने कहा कि हम हम तीन कैपिटल्स बनाएंगे, उनका थ्री कैपिटल प्लान है। ठीक है, तो ये तीनों कैपिटल अब ये आंध्र प्रदेश की हैं, विशाखापट्टनम, अमरावती और कुरनूल। हैदराबाद जो है ये तेलंगाना की बन गई है, ठीक है ना। तो अब ये तीन कैपिटल है, इनमें से पूछ रहा है ये एग्जीक्यूटिव कैपिटल कौन सी है, तो अब एग्जीक्यूटिव कैपिटल है इसमें विशाखापट्टनम, ठीक है, एग्जीक्यूटिव। तो तीन वो होती है ना जो हमारी एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और जुडिशरी, जो तीन स्तंभ है, ठीक है, मीडिया चौथा। तो एग्जीक्यूटिव जो है यानी कि मेन जो गवर्नमेंट का का है वो विशाखापट्टनम में, ठीक है। अमरावती जो है वो है लेजिस्लेटिव कैपिटल, ठीक है, और कुरनूल जो है उसको बनाया गया है जुडिशियल कैपिटल। ये आपको याद रखना है, तीनों अलग अलग हैं, ठीक है। तो एग्जीक्यूटिव कैपिटल या मेन कैपिटल पूछेंगे तो विशाखापट्टनम ही रहेगी, लेजिस्लेटिव कैपिटल अमरावती और कुरनूल रहेगी जुडिशियल कैपिटल। एटी नाइन्थ देख लेते हैं। तो which Indian which is India first constitutional literate district of India? Bharat का प्रथम संविधान साक्षर जिला कौन सा है? एर्नाकुलम केरला, कोट्टायम केरला, कोझिकोडे केरला या कोलम केरला। तो इनमें से कौन सा जो है वो पहला जिला है भारत का जो कि कॉन्स्टिट्यूशनली लिटरेट है, जिनको कॉन्स्टिट्यूशन में सब लोगों को कॉन्स्टिट्यूशन की समझ है, ऐसा कहा गया है, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो है कोलम केरला, ये आपको याद करना है, ठीक है। Places in news very important again, ठीक है। और जो केरला है वो first fully digital banking state भी बन गई है, first fully digital banking state Kerala बन गई है इंडिया के अंदर, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं। Ninetieth, where was the UN biodiversity conference COP fifteen held? संयुक्त राष्ट्र की जैव विविधता सम्मेलन 2022 सीओपी 15 कहाँ आयोजित किया गया था? तो जैसे सीओपी 27 हमने पढ़ी है वो क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस की है, ठीक है। तो सीओपी 15 जो है वो यूएन बायोडाइवर्सिटी कॉन्फ्रेंस की है, ये कहाँ हुई थी, ठीक है। तो अलग अलग है, Dubai UAE, Sharm el Sheikh Egypt, ठीक है, मॉन्ट्रियल कनाडा या डी इस्तांबुल टर्की। तो ये हमने देखा है, ये COP twenty seven U N F C C जो क्लाइमेट चेंज वाली है वो यहाँ हुई थी, और जो ये वाली है बायोडाइवर्सिटी वाली सीओपी फिफ्टीन ये हुई थी मॉन्ट्रियल कनाडा के अंदर।
ठीक है, तो ये ये वाली हमने देख ली। और जो नेक्स्ट होनी है तो इस साल होगी 2023 में, वो होगी टर्की में। ये 2022 की पूछी है, ठीक है ना, 2022 की, 2023 की अभी होएगी नहीं है, इसलिए टर्की में होगी, इस्तानबुल टर्की में, ठीक है। और इसमें एक इंपॉर्टेंट क्या था, मॉन्ट्रियल कनाडा में एक पूछ सकते हैं आपसे कि Kunming Montreal global biodiversity framework ये कहाँ पे अडॉप्ट किया गया, इसको अडॉप्ट किया गया था यहाँ पे, ठीक है। तो कुनमिंग एक जगह है चाइना में, बहुत सुंदर है, ठीक है, कुनमिंग और मॉन्ट्रियल। तो ये एक ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क बनाया गया है जो कि COP15 में इसको अडॉप्ट कर लिया गया था सारे देशों द्वारा, ठीक है। तो ये फ्रेमवर्क का नाम आप याद रख सकते हो। अगला देख लेते हैं, world cost of living index 2022 which rank cities around the world based on cost of living is published by whom, ठीक है। तो विश्वव्यापी जीवन यापन लागत सूचकांक 2022 जो जीवन यापन की लागत के आधार पर दुनिया भर में शहरों को रैंक करता है, किस द्वारा प्रकाशित किया जाता है, ठीक है। तो कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स कौन, इसमें पूछा गया कि कौन करता है, तो ये इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट इसको पब्लिश करती है। तो पब्लिशिंग पूछ सकते हैं, टॉपर पूछ सकते हैं, लास्ट पूछ सकते हैं और इंडिया की रैंक पूछ सकते हैं, ठीक है। तो इसमें जो टॉप स्पॉट रहा वो इस बार ही रहा न्यूयॉर्क प्लस सिंगापुर। तो सबसे महंगे ये रहे इस साल न्यूयॉर्क और सिंगापुर 2022 की रैंकिंग में, ठीक है ना। तो और जो टेल अवीव जो था इससे पहले इसराइल, ये मैंने आपको वीडियो में बताया था करंट वाली में भी, टेल अवीव जो था 2021 में इन्होंने टॉप किया था, ठीक है, मतलब फर्स्ट से महंगा देश था वर्ल्ड का, ठीक है। तो इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट आपको याद रखनी है। अगला ninety second, India's rank in the climate performance index 2023, ठीक है। तो अब ये दो इंडेक्स होते हैं, क्लाइमेट परफॉर्मेंस इंडेक्स और एक होता है एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स। तो एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स में मैं आगे अगली वीडियो में बताऊंगा आपको हम कौन सी पोजीशन में थे, ठीक है, बहुत बुरा हाल था उसमें हमारा। और इसके अंदर क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस, जो क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड परफॉर्मेंस है, उसमें हमारी रैंक क्या है, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में। तो इंडिया इसमें रहा था एट्थ पोजीशन में, ठीक है, तो अच्छी पोजीशन मानी जाएगी, टॉप में थे हम इसमें, एट्थ पोजीशन पे रहा था क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में। अब कंफ्यूज मत होना, वो एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स है या क्लाइमेट चेंज है। एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस हम अगले वीडियो में बताऊंगा मैं आपको क्या बुरा हाल था, ठीक है। तो इसको पब्लिश कौन करता है ये पूछ सकते हैं, जर्मन वॉच, ठीक है, जर्मनी की है एक ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, प्लस न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट, तीन है इसमें, प्लस क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क, तो ये तीनों मिलके इसको पब्लिश करते हैं, ठीक है ना। तो जो इसमें जो रैंकिंग थी उसमें जो पहले तीन स्पॉट्स थे 1 2 3, वो एम्प्टी छोड़े गए हैं कि कोई भी इतना अच्छा नहीं परफॉर्म कर पाया, ठीक है। और इसमें सबसे बेस्ट रही फोर्थ पोजीशन पे डेनमार्क, ठीक है, तो सबसे बेस्ट रही डेनमार्क और वन टू थ्री जो थे वो खाली छोड़े गए थे और इंडिया की पोजीशन रही एट, तो काफी अच्छी रही मानेंगे हम इसमें। The military exercise Harimau Shakti 2022 was held between India and which other country? तो सैन्य अभ्यास हरमाऊ शक्ति 2022 भारत और किस अन्य देश के बीच आयोजित किया गया था? तो A Malaysia, Thailand, C Indonesia, D Vietnam. तो आंसर है मलेशिया। वेरी इजी, ठीक है, आसान क्वेश्चन है, हर साल ही होती है एक्सरसाइज, हर साल ही हम इसे डिस्कस करते भी हैं। तो थाईलैंड के साथ हमारी होती है, उसका नाम है एक्सरसाइज का नाम इंडो थाई कॉर्पैट, तो ये नाम से पता चल जाता है, इसलिए इसमें पूछने का चांस कम है। इंडोनेशिया से हम करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, समुद्र शक्ति, ठीक है। और मलेशिया से हमने कर ली है कौन सी, हरमाऊ शक्ति, तो कंफ्यूज नहीं हो रहा है इंडोनेशिया और मलेशिया में, ठीक। अगला देख लेते हैं, as per recent Supreme Court judgment which of the following is not part of high power committee for selection of chief election commissioner and election commissioner. तो इलेक्शन कमीशन की जो थी ना स्वतंत्रता पे सवाल उठाए गए थे, तो सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गई थी बात। तो उन्होंने कहा कि जो एग्जीक्यूटिव है वो जो है ना वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को डायरेक्टली इलेक्ट ना करके एक कमेटी बना दी उन्होंने कि अब तीन लोगों की कमेटी बनेगी, ठीक है, उसमें तीन मेंबर्स होंगे जो कि सिलेक्ट करेंगे चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन के जितने अंदर, अंदर इलेक्शन कमिश्नर हैं उनको। तो उनमें से ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि कौन सा जो है वो नहीं है पार्ट इस थ्री मेंबर कमेटी का, ठीक है। तो ऑप्शन है prime minister, leader of opposition Lok Sabha, union home minister या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। तो ये बहुत आसान सा ये ऑप्शन से आपको पता चला होगा यूनियन होम मिनिस्टर। तो इस कमेटी में कौन कौन होंगे, पीएम होंगे, लीडर ऑफ अपोजिशन लोकसभा होंगे और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे। तीनों मिलके जो है इनको इलेक्ट करेंगे या इनको नॉमिनेट करेंगे। तो यूनियन होम मिनिस्टर इसका पार्ट नहीं होंगे, ठीक है। India has set a target to eliminate kala azar by which year? Bharat ने किस वर्ष में काला आजार को खत्म करने का लक्ष्य रखा है? तो ये एक डिजीज है, इसको टारगेट रखा गया है कि हम खत्म कर देंगे, इंडिया से एलिमिनेट कर देंगे। तो ऑप्शन क्या है, कौन से साल तक इसको एलिमिनेट करना है, 2023, 2025, 2027 या 2030। तो इसका आंसर है 2023। तो इस साल के एंड तक हम इसको खत्म कर देंगे। इससे रिलेटेड आपको क्या बताना जरूरी है, 2030 में हम क्या एलिमिनेट करने वाले हैं, मलेरिया को इंडिया से खत्म करने वाले हैं, ठीक है। इसलिए ये ऑप्शन ऐसे बनाए गए। देखो ऑप्शन बनाने में भी तभी टाइम लगता है क्योंकि आपको दो तीन क्वेश्चन मेरे को और बताने हैं सेम क्वेश्चन से, ठीक है ना। और 2025 में हम क्या एलिमिनेट करने वाले हैं इंडिया से, टीबी को, ठीक है ना। तो ये दो बीमारियां और तीन आपको पता चल गई डिजीज कौन कौन सी, 2023 में काला आजार, 25 में टीबी और 2030 में मलेरिया।
Recently news cyclone Gabrielle caused havoc across which country? तो हाल ही में समाचारों में चक्रवात गैब्रियल किस देश में तबाही मचाई थी, किस देश में आया था गैब्रियल, ये सिंपल ये पूछ रहा है, यूएसए, म्यांमार, न्यूजीलैंड या यूनाइटेड किंगडम। तो ये भी हमने डिस्कस करा हुआ है न्यूजीलैंड। तो वो कहा गया था कि न्यूजीलैंड की हिस्ट्री में सबसे बुरा साइक्लोन था आज तक का, तो साइक्लोन गैब्रियल उसका नाम है, ठीक है ना। तो इससे रिलेटेड वही एक म्यांमार, म्यांमार में भी आया है, कौन सा है वो अगले वीडियो में देखेंगे हम, ठीक है ना, जिसके लिए हमने क्या करा, ऑपरेशन करुणा करा है, ठीक है ना। तो उस साइक्लोन का नाम मैं आपको अगले उसमें बताऊंगा। और इंडिया में कौन सा भी आया है, बिपार जॉय, जिसका कि नाम बंगाली में मतलब होता है कैलामिटी या डिजास्टर, जिसको कि बांग्लादेश ने दिया था, ठीक है ना। ये इंडिया पाकिस्तान में आया है। 97 Bola Tinubu has been recently elected as the president of which African nation? ठीक है, हाल ही में बोला तिनुबू किस अफ्रीकी राष्ट्र के राष्ट्रपिता के राष्ट्रपति माफ कीजिएगा के रूप में चुना गया है? तो ये नाम याद रखना है, बोला तिनुबू। तो आपको लगेगा यार अफ्रीका के देश का क्यों पूछेंगे, पर वो पूछते हैं यार, उन्होंने एक बार ही साउथ अमेरिका के देश का पूछ लिया था, ठीक है ना, एक बार ही मैक्सिको का पूछ लिया था। अब वो उनसे हमारा मतलब इतना डायरेक्ट नहीं है ना रिलेशन, फिर भी पूछते हैं। तो, तो इस बार अफ्रीका के बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये बोला तिनुबू जो है वो कौन से देश के राष्ट्रपति बने हैं रिसेंटली? नाइजीरिया, सूडान, गैबॉन या गैम्बिया? तो इसका आंसर है नाइजीरिया, ठीक है। तो ये यहाँ के राष्ट्रपति बने नाइजीरिया के, ठीक है, one of the biggest African nations Nigeria. Who is the current chief of defence staff of India? Bharat के वर्तमान चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है? Lieutenant general Anil Chauhan, lieutenant general Manoj Mukund Naravane, general Manoj Pande, general Dalbir Singh Suhag. तो पहले आप सबको पता है सीडीएस कौन थे फर्स्ट इंडिया के? जनरल बिपिन रावत जी थे, लेट जनरल बिपिन रावत जी, ठीक है। हेलीकॉप्टर क्रैश में अनफॉर्चुनेटली we lost him. तो ये बने थे फर्स्ट सीडीएस। तो उसके बाद नौ महीने तक कोई भी नहीं था, और सितंबर 2022 में हमारे जो सेकंड सीडीएस बन गए वो हैं लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान। तो very important question again. Sanjay Agarwal committee recently news is associated with what? हाल ही में खबरों में रही संजय अग्रवाल समिति किससे संबंधित है? Withdrawal of 2000 rupee note, uniform civil code, ban on diesel vehicles या मिनिमम सपोर्ट प्राइस। 2000 रुपए को वापस लेने के जो हुआ तभी उसके बारे में रिकमेंडेशन दी इसने, समान नागरिक संहिता के बारे में रिकमेंडेशन दी, डीजल वाहनों पर प्रतिबंध लगाने की रिकमेंडेशन दी, या न्यूनतम समर्थन मूल्य जो फार्मर्स की क्रॉप्स के अलग अलग उसके लिए ये कमेटी बनाई गई थी। तो इसका आंसर है एमएसपी के लिए, ठीक है ना। तो फार्मर प्रोटेस्ट हुए थे, उसके बाद गवर्नमेंट ने ये बनाई थी Sanjay Agarwal committee. Very important committees पूछते हैं, दो तीन कमेटी हम अगले आने जो वीडियो है उनमें भी देखेंगे। तो संजय अग्रवाल कमेटी है एमएसपी से रिलेटेड।
लास्ट क्वेश्चन देखते हैं आज के इस वीडियो का। Who became the first player president of Hockey India दो हज़ार इन 2022? तो हॉकी इंडिया जैसे बीसीसीआई है क्रिकेट की, हॉकी इंडिया हॉकी की है, तो उसका पहला प्लेयर प्रेसिडेंट यानी कि वो एक्स प्लेयर था और अब वो प्रेसिडेंट बन गया। जैसे सौरव गांगुली एक्स प्लेयर है, वो बीसीसीआई के प्रेसिडेंट बन गए। तो ऐसे ही कोई पहला बार ऐसा हुआ है हॉकी के अंदर कि हॉकी इंडिया का कोई एक्स प्लेयर बना है, ठीक है। तो ये मतलब है क्वेश्चन का। सदारा सिंह, धनराज पिल्ले, जुगराज सिंह या दिलीप टर्की। तो ये भी हमने डिस्कस करा था, इसका सही जवाब है दिलीप टर्की, ठीक है, इंपॉर्टेंट। तो ये दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। मैं आशा करता हूँ आपने यहाँ तक देखा ही है तो आपको डेफिनेटली पसंद आया होगा। अब आपको समझ में आ गया होगा 50 नहीं पचास डेढ़ सौ से दो सौ क्वेश्चन हमने डिस्कस किए हैं आज के इस वीडियो में, और मैं आशा करता हूँ ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत हेल्पफुल रहेगा। और मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से इसमें से काफी क्वेश्चन आपके, क्योंकि अब तो वैसे ही दो हफ्ते के अंदर होता है पेपर, तो अलग-अलग शिफ्ट में पूछे जाएंगे ही जाएंगे, इसमें से मैं पूरा कॉन्फिडेंट हूँ। तो अब यहाँ तक देखा ही है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो यार, वही एक एक्चुअल रिवॉर्ड है हमारा इतनी मेहनत करने का आपके साथ। तो दोस्तों हम मिलते हैं अगले वीडियो में, इसका थर्ड पार्ट देखेंगे। तब तक के लिए bye bye and happy learning.